Pakistanisतानी कौम से हें पूछना चाहता हूँ ठीक है। जिसको आप चाय वाला कह़ रहे थे उस ने तो रास्ता दिख दिखा दिया इकलाग का। उसने तो रास्ता दिखा दिया एमानदारी का। और तमारा इमरान खन चुर्डध का है । जो सुर होता है उसको कीचड़ पसंदाता है इसका मतलों यह थोड़ना कि आप सुर से कुछ ती रणना शुनु करतो के सुर को तो मज़ आएगा सुर की फित्रत कीचड़ में लड़ना है इसलिए मोदी जी ने बोला कि भाई मैं सुरहों से कुछ नहीं लड़ता मैं दूर इसकी कोई वैसे भी जीरो गैली हुआ है, बिकारी आदमी है, बिकारी कौम का प्राइम मिनिस्टर है, मैं बता रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ, जेल जाएगा, सिर्फ यही जेल नहीं किया, नवाज शरीफ जेल गया है, ठीक है, सारी की सारी पाकिस्तान की टॉप लिडर मिक्स के करना है वीडियो, जोस्तो आज मेजर साब का वीडियो है, और आज का टॉपिक मेजर साब का मीन टॉपिक वो है कि कैसे इमरान खान के सपोटर पाकिस्तान में सिविल बोर्ड जैसे, सिचुएशिन पैडा कर रहा है, तो ये तो हो नहीं वाला था, आज नहीं तो दो मेजर साब को और समझते हैं वो इमरान खान के सपोटर्स क्या करें, तो सुरू करते हैं हच का में सिचुएट जैन दोस्तों, मैं हूँ मेजर गरवारी और आप देखने हैं दर्चानक के डायलोंग्स, इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन दवाना बिल्कुल भी मत बूलिया रहा है, अच्छा एक बहुत बड़ी ख़बर है, बहुत बड़ी ख़बर कि United States of America ने ये रेकोगनाईज कर लिया है कि जो मैक महान लाइन थी, ये मैक महान लाइन क्या है, ये बेसिकली मार्च 1914 जब अंग्रेजों का रा एक अंडिस्टेंडिंग थी कि ये लाइन होगी, मोटा मोटे, और इधर तिब्बत होगा, इधर बड़ेश इंडिया, बात ये हो गई कि बाद में एक कॉंट्रोवर्शल हो गया, और चाइना ने जो भी अपनी हरकतें करी, फिर 1962 का एक्शन हुआ, 1967 का एक्शन हुआ, फि आईए, तो अरनाचल प्रदेश को, और खास तौर से बाउंडरी है मेक महन लाइन बट्वी अरनाचल प्रदेश और चाइना, चाइना नहीं बोलना चाही हो है, वो तिबट आक्शली, बठीक है चाइना, फो बेटर अंडिस्टेंडिया, वो बाइपाटिसन यानि की दोन दिमोकराट्स और प्रदेश और एपसेट हो है चाइना, दुखी हो जाएगा, यह बात कभी कभी खुलके नहीं बोली, जब अरनाचल प्रदेश में हमारे कोई प्रदान मंत्री है, कोई बड़ा मंत्री बी जाता था वहांपे, तो हर समय चाइना की तरब से अब्जेक्श पर आके ये बोल दिया कि हम यह रेकोग्नाइज करते हैं तो मैं अच्छा लगे तो ठीक बुरा लगे तो ठीक इसके अलावा इसके अलावा अट आप पर चाइना चाइना कॉंटिनुस तो पोज ग्रेव जापते हैं यह सनेतर हैं एपर आपटिसे सपोस्व कर दीजियर न मासा प्री एंड ओपन इंडो पैसिफिक यह धंकी भी देदी इन लोगों को यह धंकी कैसी देदी है दंकी इस प्राकार से देदी है जिए भायों देखो ऐसा है कि यह सब जो तुम कर रहे हो ना ये चूरन बाजी यह अटाक कर देंगे यह अटाक कर देंगे नहीं यह उन्होंने क्वाड की भी दम की देनी क्योंकि स्टेट्मेंट पर क्वाड का भी नहीं है basically what they are saying is that we will use क्वाड, AUKUS जो है वो तो ही लेकिन AUKUS का हिससा भारत नहीं है, QOD का हैसा आपको पता है भारत है, ये यूजिंग QOD ओल्सो अगेंस चाइना, अब दुनिया, ये वर्ल्ड ओर्डर ना, आपको देखना पड़ेगा, वर्ल्ड ओर्ड चेंज हो रहा है दोस्तों, जिस तरीके से हम लोग वर्ल्ड ओर्डर को समझते हैं, वो पुराना हो रहा है, इंडो पैसिफिक की बात कही गई है, और इंडो पैसिफिक जो पूरा रीजन है, मोरदन रीजन अक्चुली इंडो पैसिफिक, यह थौट प्रोसेस है, निया थौट प्रोसेस है, बहुत समय तक कोल्ड ओर की मेंटालिटी थी, रूस इधर, अमरीका इधर, वेस्टन वर्ल इधर, इस्टन वर्ल इधर, ड्रमा, अमरीका का अफगानिस्तान से निकलने के कई करण थे, पर एक करण यह भी था कि दे सौट चाइना इस थ्रेट, और पिछले 10-12 साल से अमरीका में बाची चल रही है, कि चाइना इस दे रियल थ्रेट, यही बात इंडिया भी कर रहा है, यह बात इंडिया भी कर रहा है, ठीक है, तो इसमें यह बहुत बड़ा बयान है, बाइपार्टिसन है, यानि कि यह नहीं कि एक पार्टी ने कराए, डेमोक्राट्स ने कराए कि जो बाइडन डेमोक्राट है, नहीं, नहीं, यह कॉंग्रेस में हुआ, bipartisan है, इसमें Republican भी शामिल है, इसमें Democrat भी शामिल है और पूरा का पूरा जो political system अमेरिका का ये कहता है हम मानते हैं और नाचल पुदेश भारत का टूट अंग है हम मानते हैं कि चाइना ने बकवास करी है, चाइना ने तिल मेल आ गया है, बुरी तरीके से दोस्तों अब आपको पता है कि तोशा खाना का क्या case हो गया तोशा खाना होता क्या है, तोशा खाना वो होता है जहां पर सरकारी gift रखी जाती है जब कोई head of state आता है तो वो you know, you give him a gift और जब आप जाते हैं तो वो आपको gift देता है, जो भी guest होता उसको gift दे जाती है gifts exchange करी जाती है मोधी जी भी जाती है, उनको भी मिलता है तो पाकिस्तान में ये खटा करागा है पाकिस्तान में कानून है कि आप इसका बहुत एक मामूली सी value देदें, करोडों की gift होगी आप उसके मामूली सी कुछ एक दो लाग पांच लाग जो भी है आप उसका value दे दे और वो आप अंटी कर ले भाईयों ने क्या करा? कि भाईयों ने चोरी तो चोरी करी उन्होंने डखेती कर दी पाकिस्तानियों ने उन्होंने डकेती कर दी पाकिस्तानियों ने और जो दस टॉप चोर हैं जो उन्होंने तोशा खाना की गर्फ चोरी करी थे उसमें चार जो हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानि कि नवाज शरीफ की जो पार्टी है तॉप के चार चोर हैं वो नून लीग के हैं उन अच्छा ब्रिगेडर साइद यूसुफ रजा गिलानी फॉर्मर मिलिटरी रूलर परवेज मुशादरफ एंड एक्स प्रीमिर शौकत हजीज बिसाइड्स रिटाइड ब्रिगेडियर वसीम इफ्तकार चीमा फॉर्मर मिलिटरी सेकेटरी प्राइम मिनेस्टर और अमंग दी अच्छा ब्रिगेडर साब ने भी हात मार दी है इसमें तब ये पाकिस्तान की फॉज नंबर वाना है क्यों कहते हैं पाकिस्तान वी मारी फॉज नंबर वाना है गिफ्ट नहीं छोड़ी इन लोगों है तो सब इन सब लोगों ने चोरी करी और चोरी करने के बाद माल ये हुआ ये कि अब लोग ये जानना चाहते हैं कि भाई आपने जो चोरी करी यो माल गया कहां पर ये तो स्टेट का माल था भारत में मोधी जी का एक वीडियो बड़ा वाइरल हुआ आप सब देखा होगा जिसमें मोधी जी कह रहे हैं कि मुझे ये गिफ्ट मिली थी ये गिफ करी मैंने बोला गर्ल्स एजूकेशन के लिए दो अच्छा पाकिस्तानियों को बड़ा इससे अफ्सोस हुआ यार बहुत बुरा लगा है हमारे हैंड्सम को देखो हमारे हैंड्सम ऑक्सफोर्ड का पढ़ा है क्या स्टाइल है क्या बात करने का तरीका है है ना शकल पे दे उसके बारे मैं और बताऊंगा मैं उसने ट्वीट करा था प्राइमिनस्टर मोदी के लिए मैं आपको ट्वीट पढ़के दिखाता हूँ और यह आप अपने स्क्रीन पर भी देखिये disappointed at the arrogant and negative response by India to my call for resumption of the peace dialogue however all my life I have come across small men occupying big offices who do not have the vision to see the larger picture ठीक है जी यानि कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी है वो बहुत छोटे आदमी है और एक बहुत बड़े office में उनको बैठा दिया गया है small man छोटा अदमी big office में बैठा दिया गया है लेकिन मैंने अपने पूरी जिंदगी ऐसे लोग देखे हैं जिनके पास कोई vision नहीं है इनके पास ये नहीं है वो नहीं है ये खान साब ने बोल दिया हमारा तो चायवाला है ठीक है आपका भाई ऑक्सवर्ड वाला है एंडजम भी है वो तो मैं पाकिस्तानी कौम से पूछना चाहता हूँ ठीक है जिसको आप चायवाला चायवाला कह रहे थे उसने तो रास्ता दिखा दिया एक लाग का उसने तो रास्ता दिखा दिया इमा खान खान चर तुमारा अमरान खान लाइट टकैट एसी बात नहीं है कि नवाजु कर भान खान थो सादिक और अमीन था तुमारा था तुमैरा व्लाइन खान छारा था झात्वा बैट अब पी ट्टी आई वाले जो सपोर्टर हैं जिनके जितने तेही चोर, ओ भाई वो तो तेही चोर, उनसे क्या कमपेरिजन कर रहे हैं इमरान खान का, तुम्हारा था इमरान खान, जिसको तुमने बोल दिया किसाभ, ये तो फरिश्टा है उपर से, अल्ला ने खास भीजा है पाकिस्तान के लिए, ये तो फरिश्टा था, इसका तो दा सोचो तब भी मोदीजी ने जवाब ने दिया और आज जब तारीख गवा है कि he has been the Indian Prime Minister has been proven correct उन्होंने आज भी जवाब ने दिया क्योंकि उनको पता है कि इमरान खान को से बातचीत करना या किसी भी पाकिस्तानी Prime Minister से बातचीत करना ये खुद क्यों देखो सुर को कीचड़ पसंद आता है जो सुर होता है उसको कीचड़ पसंद आता है इसका मतलब ये थोड़ना कि आप सुर से कुछती लड़ना शुरू करते होगे सुर को तो मदा आएगा सुर की फित्रत है कीचड़ में लड़ना है इसलिए मोदी जी ने बोला कि भाई मैं सुरां से कुछ नहीं लड़ता मैं दूर हूँ इसको जो बखना है बखने दो यार इसकी कोई वैसे भी जीरो वैल्यू है बिकारी आदमी है बिकारी कौम का प्राइम मिनिस्टर है यह ठीक है यह क्या ही हमारा बिगाड लेगा और इस ड़के मारे अपने घर के अंदर बैठा हुआ है ड़के मारे 1992 वर्ल कप का कैप्टन ड़के मारे अपने घर के अंदर बैठा हुआ है तो बाहर पुलिस है इतना बड़ा मर्द का बच्चा है तो बाहर जाके अपनी गरिफतारी देना है अपील कर रहा है सबको यह सुनो और उनका ये ख्याल है कि जब इमरालखान जेल में चला जाएगा तो कौँम सो जाएगी आपने इनको गलत साबट करना है आपनी इसाबट करना है कि ये जिन्दा कौँम है ये मुहम्मद मुस्तिफा नभी सलवाभ ओश्यल्म की उम्मत है ये ला इला इल्ला के नारे के पर बनने वाली कौम है आपने अपने हकूक के लिए हकीकी अजादी के लिए आपने जदोजेत करनी और निकलना बाहर देखें इमरान खान को अल्ला ने सब कुछ दे चुका है मैं आपकी ये जंग लड़ रहू हूँ मैं तो अपनी सारी जंगी जंग लड़ी और लड़ता रहूंगा लेकिन अगर मुझे कुछ होता है या जेल में जाता हूँ या मार देते हैं तो आपने ये थावित करना है कि इमरान खान के बगार भी ये कौम जदोजेद करेंगे और ये बत्तरीन गुलामी इन चोरों की और ये जो एक आदमी फैसले कर रहा है इस मुलके ये कभी आप कबूर ने करेंगे सुना अपने इमरान खान की अपीर अगर मैं मर जाओंगा तो ये हो जाएगा आभे तू मर जाएगा तो क्या हुआ कितने कितने सिकंदर आके मर के कोई पूछ नी रहा उसको कुंच को याद है हरेख अधा अधमी जो पैदा होता हो मरता है चाहए हो इंडिया न हो photograph देख रहे हैं ये लगातार från फोर्टोग्राफ देख रहे हैं जो अपने screen पर देख रहे हैं हम videos नहीं दिखाते कॉपीरेट strike की वजह से लेकिन जो आप ये लगातार दर लगातार आप जो ये scenes देख रहे हैं पाकिस्तान में इस आदमी ने गिरिफ्तारी देते अगर तो मैं कोड को फेस करने के लिए तैयार इंआर देखा अगर मैं चुड़ू तो यहीं इमरान खान कहा रहा है और वहाँ पर जो लेडिस हैं पाकिस्तान तहरी के इनसाफ की वो लेडिस गाना गा रही है हमारे खान को ये कर दिया और ये लोग जलम कर रहे हैं तुम्हारा क्या मतलब है अगर कोर्ट ने बोला इसको अरेस्ट करो तो तुम को नोते बीच में आने वाले अरेस्ट परकेटाल उसको जेल जाएगा बड़ा लीडर बनेगा मैं बता रहूं एजन इंडियन में आपको बता रहूं जेल जाएगा सिर्फ यही जेल नहीं गया नवा शरीफ जेल गया है ठीक है सारी की सारी पाकिस्तान की टॉप लीडर्शिप कभी ने कभी जेल गई है जर्दारी भी जेल गया है जर्दारी तो पता नहीं हाट दसताल रहा है जेल कि इसको फाइदा करने कि एस अप है क्भारत का फाइदा कर बात यह नहीं कि पाकिस्तान में तैलेंट है कि नहीं है, जो आप लोग आपके जो रियक्शन लेते हैं ना, पाकिस्तानी यूटियोबर्स अच्छा काम करते हैं, जो पाकिस्तान में काफी कोट करा गया, कि मैंने बोला कि हमारे जो जेंरल्स उन्हों कितने सरहल जृट से जीते हैं मतलब जिसको कहते हैं कि कोई stress नहीं है को टेंशन नहीं क्योंकि चोरी का पैसा ही पैसा नहीं है प्ई पैसे अराम से तो रहेगा जाग् Three आराम मतलब के, आराम मतलब ये नहीं कि ड्राइवे में पांच मस्रीडीज करी हैं, आराम मतलब ये कि ठीक है, कोई बात नहीं, एक मारूती सुजुकी खड़ी है, कोई बात नहीं, लेकिन वो अपने पैसे की कोई उंगली नहीं उठा सकता, और इमरान खान इतना डर्पोक, इतना डर्पोक ये घर से बाहर नहीं निकल रहा हूँ, भाई घर से बाहर नहीं निकल रहा कि कहीं मुझे जेल डाल देंगे तो क्या हो जाएगा लोग कहते हैं इसको छिपकली हो से डर लगता है इसलिए जेल नहीं जाना चाता है इसको लगता है को छिपकली मेरे उपर गिर जाएगी I'm telling you the truth तो अब इसको आई पुलिस पकड़ने तो अभी ये बड़ा ड्रामा कर रहा है हो सकता है जब तक ये विडियो रिलीज हो सकता है एरेस्ट हो जाए हो सकता है ना हो लेकिन एक बाद दो है इमरान खान जेल नहीं जाएगा चाहे सो पीटी आई के कारकुन मर जाएं इसको को फरक नी परता ये जेल नहीं जाएगा अपनी तरफ से जब तक कि बिलकुल जिसको कहता है कि इसको पकड़ करी ना ले जाए पुलिस किसी दरी के सरे और लोगों को मारक उटके फिर इसको पकड़ करीशा है ये आद्मी बाुट ये सारा जो पाकिस्तान में गेम हो रहा है जो आपने फोटोग्राफ देखी न मैं चाहता हूँ एडिटर सब दुबारा एक बार फोटो दिखें। वर्ल्ड कप क्रिकेटर, कैप्ट, देखो, तुमारे और हमारे मुल्क के बीच में सबसे बड़ा फरक यह नहीं है, यह सबसे बड़ा फरक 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 लेकिन इस नाट बिगस्ट इफरेंस इखलाग का, इमानदारी का, इमानदारी देखो, उस चायवाले की इमानदारी देखो, और अगर कुछ शरम रह गई है धेले भर की न, दो रुपे की अगर तुमारे दिल में शरम रह गई है, तो सीख लो, कि पूरी कौम के साथ दालो heil में, बच्चों को जेल में डालो, और्तों को जेल में डालो, बुजर्गों को जेल में डालो, बस मुझे जेल को, मैं बिस्तरे के नीचे छुप जाओं, या बातरूम के इंदर दरवाज़ा मन करके बेढ़ जाओ, वो ये कह रहा है। सही है और फिर कहा है स्मॉल मैन और बिग ओफिस समझें आप ये दोनों मुलकों का फरक है नॉट की बहुत बड़ा मार्की ठाइड लिया बहुत बड़ा मार्की मार्की फारकी तो बाद में है वही इमानदारी देखो दोनों लीडर्स की तुम्हारा शहवाज भी चोर तुम बहुत बड़ा मार्कीट है अब मार्कीट नहीं तुम लोग इमानदारी नहीं हो बहुत बड़ा मार्कीट है अब मार्कीट जो होगा तो होगा तुम लोग इमानदार नहीं हो कबूल करो पहले कि पूरी कौम के जो अस्तर पंज़र धीले हो रखे हैं ये जो लोग जन्हो खुद बहुत अमीर है इमरान खान 2018 में प्रायम निंस्टर बना right और उसके पहले कब 92 वर्ल कब के बादे रिटायर हो गया था इमरान खान के खर्चे काइसे चल रहे थे कोई pension मिल रही इमरान के कोई tanko मिल रही इमरान खान रहे इतने सालों कौन सी नौकरी कर ली बताओ ज़रा मुझे एक बार बता दू कि जनाब इमरान खान ने बिशले 15 साल जब वो unemployed था जब वो कुछ काम नहीं कर रहा था इमरान खान ने ये नौकरी कर ली इमरान खान का बनी गला का इतना बाला घर है आना जाना पूरे foreign ये कहां से पैसा आया है इमरान खान के पस इमरान खान तो कोई था भी नहीं पहरी के इंसाफ तो सारे election हार गई की it was losing all the elections इमरान खान के खर्चे कहां से यतने साल मैं ये जानना चाहता हूँ basic basic सवाल है यार आप लोग नहीं पूछते आप लोग को नहीं लगते इस सवाल important तो कि पाकिस्तान में हर समय चोरों की जमात रही है डकोतें की जमात रही है मैं आज ये सवाल पूछता हूँ इमरान खान 2011 में प्राइम इनिस्टर बना चलो ठीक है प्राइम इस्टर बनने के बाद तो प्रोटोकॉल लग यह लग यह 2017 तो उसके खर्चे कौन ले रहा था और कितना ही कमाली होगा इमरान खान ने आपके पाकिस्तान क्रिकेट में तो पैसा है नहीं जादा फुगरी है क्रिकेट आपके पूरी फुगरी है पैसा ही नहीं आप लोग में पास पैसा ही नहीं है कहां से इमरान खान के पास पैसा आया कौन उसके खर्चे चला रहा था कभी सोचिए तब आपको पता लगेगा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि इमरान खान के खिलाफ जो वारंट है उसको कुर्ट कैंसल कर देती है फॉज उसका सपोर्ट करती आज भी जब कि वो फॉज को गाली देता है क्यों सोची जरा स्मॉल मैं इंड बिग ऑफिस तो लोस्तो यह थी हमारी आज की वीडियो में जैसा बाज फॉर्म में ल है कि यह रोना चल पर देश भारत का हिस्सा है वोटो है ही है लेकिन वो चाइना भी क्लेम करता है इसलिए यूएस की कॉंग्रेस ने यह पास किया है और उसमें उनका भी फाइदा है इसलिए यह सिर्फ भारत को सपोर्ट करने के लिए नहीं लेकिन वो उनका भी फाइदा देख रहा है कि अगर चाइना से कोई लड़ सकता है और अमरीका का साथ दे सकता है तो वो इस रीजिन में सिर्फ पारट ही है तो उसी के लिए वो इंडिया की इतनी बर्चर के सपोर्ट में आगी आ रहा है और जहां तक बात रही वो इमरान खान की और पाकिस्तान की लीडर से लेके प्रदन मंत्री टरकों के कैबिनेट मिनिस्टर सबके सभी करप्शन केसिस में कई न कई से चूड़ाई होते है तो ये तो कोई नई बात नहीं है कि इमरान खान ने जो वो किप्स मिले थे वो एकड़म कम दाम में खरीट कर उसको बाहर बेच दिये और ये कैसा है वहां पर लाग है कि वह ऐसा कर सकते है तो ये तो अजीब सा है हमारे मोडी साफ का जो मेर्जे साफ बात कर रहे थे वो वीडियो में ने देखा था तो और पाकिस्तान में बहुत वाइरल भी हुआ था लेकिन तब क्या कह है पाकिस्तान के बाद में तो वहां के लोग भी जैसे लोग वैसी वहां के लीडर्शिप और आर्मी भी तो वैसी है तो फिर उस देश का कुछ हो नहीं सकता और जो इमरान खान घर पे छुपके बैठा है ताकि अरेस्ट नहीं हो जाए तो उनके सपोर्टर्स भी ऐसे बेवकुफ है और बीना दिमाग वाल है कि उनके लिए इतने सारा प्रोटेस्ट करते है और हंगामा करते है ताकि इमरान खान को अरेस्ट नहीं कर पाए लोग उसके लिए जैल जाने के लिए टेएर है हमने ट्वीब्रो की एक वीडियो देखी थी कि वो जो जेल बरो टेरिक इमरान खान ने चलाई थी तो उसमें से 200 लोग नही थे, तो वह भी फिल को एक तरिके से हुई लेकिन फागल लोग है कि इनके लिए जेल जाने के लिए तरियर है ये तो होना साधे तक जब तक इलेक्शन नहीं हो जाता है या इमरान खान जीज़ जाता है या हर जाता है तक ये ऐसे यहां पर चलते रहने वाला कुछ बदलने वाला तो है नहीं तो आपके क्या विचार है वो हमें कॉमें सेक्षिन में लिखके जरूर बटाएगे वीडियो पसना है तो लाइक करने में पूलिए और चैनल पर नहीं है ते सब्सक्राइब करने में पूलिए